दोस्तों, क्या आप सिंपल मैसेज में किसी बंदे की चैट को हाइड करना चाहते हैं जिससे कि वो मैसेज आपका मैसेज ऐप में ना दिखे, तो ये आप कैसे कर सकती है, तो चलिए डायरेक्ट देख लेते हैं। तो इसके लिए आपको सबसे पहले अपने मैसेज ऐप में आ जाना है। अभी आप यहाँ पे कुछ इस तरीके से यहाँ पे स्वाइप डाउन करेंगे तो आपसे यहाँ पे पासवर्ड सेट करने के लिए बोला जाएगा, तो आपको अपना पासवर्ड बना लेना है। तो मैंने पासवर्ड बनाया हुआ है, तो चलिए मैं यहाँ पे अपना पासवर्ड डाल लेता हूँ। इसके बाद आपके सामने ये स्क्रीन आ जाएगी। तो अभी आपको यहाँ पे ऊपर की साइड सेटिंग के आइकन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके सामने ये स्क्रीन आ जाएगी। तो अभी आपको यहाँ पे नीचे के साइड ऐड प्राइवेट कॉन्टैक्ट ये ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो अभी आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे, enter phone number, second select from contact. तो जिस भी बंदे की आपको चैट हाइड करनी है उस बंदे का नंबर आप यहाँ पे एंटर भी कर सकते हैं, अदरवाइज कॉन्टैक्ट लिस्ट से भी सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप कॉन्टैक्ट लिस्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल के सभी नंबर यहाँ पे आ जाएंगे। अब आपको जिस भी नंबर के मैसेज को हाइड करना है आपको उस नंबर को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे वो नंबर आ जाएगा और यहाँ से आप मैसेज की सेटिंग कर सकती हैं। अगर आप चाहते हैं कि मैसेज आने पर उसका नोटिफिकेशन आना चाहिए तो आप इस सेटिंग को यहाँ पे ऑन रख सकती है। बट अगर आप चाहते हैं कि उसका मैसेज आने पर मुझे नोटिफिकेशन ना आए तो आप इस सेटिंग को यहाँ पे बंद कर दीजिएगा। इसके बाद जब भी आपके पास उस बंदे का मैसेज आएगा तो वो आपको यहाँ पे शो हो जाएगा, ठीक है।